प्रादेशिक समाचार एकांश भोपाल से प्रस्तुत है सागर जिले की चिट्ठी। आलेख-विनोद आर्य, वाचक स्वर संयुक्ता बनर्जी। कोरोना काल के बाद सागर जिला अब फिर विकास की रफ्तार पकड़ रहा है। सभी क्षेत्रों में व्यापक गतिविधियाँ सतर्कता के साथ होने लगी हैं। इसके साथ ही टीकाकरण का काम भी गति पर है। बारह वर्ष से चौदह वर्ष तक के बालक बालिकाओं के लिए वैक्सीनेशन शुरू किया गया है। जिला टीकाकरण अधिकारी डॉक्टर आर एस रोशन ने बताया कि कलेक्टर के निर्देश के तहत जिले में बारह वर्ष से चौदह वर्ष के बालक बालिकाओं को चिन्हित करने का काम भी शुरू किया गया है। इसमें प्रारंभिक रूप से एक लाख उनतीस हजार चार सौ सैंतीस बालक बालिका चिन्हित किए गए हैं। सागर जिले के गढ़ाकोटा में आयोजित होने वाले बुंदेलखंड अंचल के प्रसिद्ध रहस लोकोत्सव के साथ विशाल आदिवासी सांस्कृतिक सम्मेलन भी आयोजित हुआ। तीन दिवसीय इस मेले में स्टॉल लगाकर केंद्र और राज्य सरकार की जन कल्याणकारी योजनाओं का लाभ मौके पर ही दिलाया गया। रहस लोकोत्सव में राज्यपाल श्री मंगुभाई पटेल ने कहा कि मेले लोक कला और संस्कृति को जीवित रखने का सार्थक प्रयास है। इस दिशा में रहस मेले का आयोजन एक सराहनीय पहल है। उन्होंने कहा कि रहस मेले जैसे आयोजन से युवा पीढ़ी तो लोक संस्कृति से परिचित होती ही है, साथ ही हमारी संस्कृति, सभ्यता और परंपरा भी संरक्षित होती है। शुभारंभ कार्यक्रम में आयोजक लोक निर्माण मंत्री गोपाल भार्गव, खनिज साधन और श्रम मंत्री बृजेन्द्र प्रताप सिंह मौजूद रहे। इस अवसर पर लोक निर्माण मंत्री गोपाल भार्गव ने लोगों से कहा कि रहस लोकोत्सव मेले में आनंद के साथ शासन की लोक कल्याणकारी योजना का लाभ अवश्य प्राप्त करें। उन्होंने कहा कि हमें अपने उन वीर बलिदानियों को हमेशा याद रखना चाहिए जिनके कारण आज प्रदेश विकास के मुकाम पर है। उन्होंने कहा कि 214 वर्ष पुराने इस रहस मेले को सहेज कर रखने में सभी का सहयोग मिल रहा है। रहस लोकोत्सव के मुख्य अतिथि केंद्रीय नागरिक उड्डयन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया ने कहा कि देश की प्रगति और विकास के लिए महिलाओं का सशक्तिकरण जरूरी है। श्री सिंधिया ने कहा कि मैं पहले मानता था कि मध्यप्रदेश में केवल ग्वालियर का मेला ही बड़ा है, लेकिन रहस मेला ग्वालियर के मेले के बराबर है। उन्होंने बताया कि प्रधानमंत्री द्वारा रूस यूक्रेन युद्ध के दौरान यूक्रेन में पढ़ रहे बच्चों को सुरक्षित लाने के लिए चार मंत्रियों को भेजा गया। इन प्रयासों से 80 हवाई जहाजों के माध्यम से अठारह हजार भारतवासियों को देश में लाकर उनके गंतव्य तक पहुंचाने का काम किया गया। रहस लोकोत्सव के समापन अवसर पर रोजगार मेला आयोजित किया गया।
पिछले दिनों डॉक्टर हरिसिंह गौर केंद्रीय विश्वविद्यालय सागर के नवनिर्मित स्वर्गीय अब्दुल गनी खान स्टेडियम का लोकार्पण और चार दिवसीय वेस्ट जोन अंतर विश्वविद्यालय खो खो पुरुष प्रतियोगिता का शुभारंभ केंद्रीय मंत्री सामाजिक न्याय और अधिकारिता मंत्रालय, भारत सरकार डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने किया। लोकार्पण कार्यक्रम में डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने कहा कि प्राकृतिक सौंदर्य के बीच स्थापित डॉक्टर हरिसिंह गौर विश्वविद्यालय डॉक्टर गौर के महान संकल्पों और सपनों की देन है। यहाँ के विद्यार्थी अपने कार्यों के माध्यम से राष्ट्रीय और अंतर्राष्ट्रीय स्तर पर विश्वविद्यालय का नाम रोशन कर रहे हैं। डॉक्टर गौर के अवदान को नमन करते हुए उन्होंने कहा कि डॉक्टर गौर केवल सागर के ही सपूत नहीं थे, बल्कि वे देश के अनमोल रत्नों में से एक थे। डॉक्टर वीरेंद्र कुमार ने विश्वविद्यालय के लिए 300 सीट की क्षमता के अनुसूचित जाति जनजाति कन्या छात्रावास और डॉक्टर अंबेडकर उत्कृष्ट केंद्र बनाने की घोषणा की। उन्होंने कहा कि पूरे देश में इस समय 30 उत्कृष्ट केंद्र संचालित है। इसमें एससी, एसटी, ओबीसी के विद्यार्थियों को विभिन्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी के लिए निःशुल्क कोचिंग और प्रशिक्षण दिया जाएगा। विश्व क्षय रोग दिवस के अवसर पर जिला चिकित्सालय सागर में क्षय रोग उन्मूलन और जागरूकता शिविर का आयोजन किया गया। मुख्य कार्यक्रम राजस्व और परिवहन मंत्री गोविंद सिंह राजपूत के मुख्य आतिथ्य में संपन्न हुआ। श्री गोविंद सिंह राजपूत ने कहा कि इस रोग के प्रति न केवल जन सामान्य की समझ बेहतर हुई है, बल्कि रोग के उचित उपचार के द्वारा टीबी के प्रकरणों में भी लगातार कमी दर्ज की गई है। जिले की चिट्ठी समाप्त हुई।